Welcome to my YouTube channel. मेरे इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। सभी को एक साथ वेरी वेरी गुड इवनिंग और नमस्कार। तो जिस चीज़ का आपको इंतज़ार था वो चीज़ आ चुकी है। हमारे मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की जो वैकेंसी है वो आ चुकी है, फॉर्म भरने की भी डेट आ चुकी है। अभी तक क्या बहुत सारे बच्चों को हुआ, कोरोना की वजह से डेट पर डेट, डेट पर डेट हमेशा डिले होता जा रहा था। इसकी जो समयावधि है वो निश्चित तौर पर दे दी गई है। ये पूरा नियम पुस्तिका है। चाहो तो, तो मैं वैसे भी वीडियो बना सकता था, लेकिन मैंने आपको डायरेक्ट ऑफिशियल जो गवर्नमेंट का notification होता है वो आपको दिखाना चाहता हूँ, ताकि आपको क्लियर रहे कि ये सही जानकारी है, सत्य जानकारी है। ऊपर आप देख रहे हैं पीबी, पीईबी का ये मोनो है, है ना, professional examination board. Finally notification आ चुका है। तो ऑनलाइन फॉर्म भरने की जो डेट है वो आ चुकी है। ऑनलाइन फॉर्म आपके कब से भरे जाने हैं ये लिखा है ऊपर इकतीस बारह दो हज़ार बीस। जो हमारा लास्ट दिसंबर का दिन है उस इकतीस से हमारे फॉर्म भरने स्टार्ट होंगे। चौदह जनवरी तक फॉर्म भरे जाएंगे। कब तक? चौदह जनवरी। तो लगभग आपके पास पंद्रह दिन हैं। पंद्रह दिन में आप अपने फॉर्म को अच्छे से भरिए। एक बात याद रखना कि फॉर्म को बहुत केयरफुली भरना है, बहुत अच्छे से भरना है, क्योंकि आप पेपर देंगे, पेपर निकालने के बाद, फिजिकल होने के बाद, मेडिकल होने के बाद, अगर आप पेपर में यहाँ कोई गलती करते हैं, फोटो में कोई गलती करते हैं, किसी भी चीज़ को भरने में गलती करते हैं, तो आपका वहाँ फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा और आपकी जो पूरी मेहनत है उस पर पानी फिर जाएगा। तो आप थोड़ा सा समझें इस चीज़ को कि किसी भी प्रकार की गलती आपको बहुत भारी पड़ सकती है, तो कोई भी गलती फॉर्म भरते समय नहीं करना है। तीन महीने के भीतर का जो नया फोटो है वो नाम डेट सहित लगाना है आपको। परीक्षा का दिन भी आपको आ गया है यहाँ पे छः मार्च और छः अप्रैल, है ना, छः मार्च या छः अप्रैल ऐसा मुझे दिख रहा है। यहाँ पे अप्रैल भी लिख रहा है लेकिन मार्च भी लग रहा है। मार्च में पहले डेट दी थी उनने, तो ये मार्च में पेपर होगा, अप्रैल में भी जा सकता है, बस एक या दो महीने का डिले होगा, लेकिन पेपर एक या दो महीने के भीतर ही हो जाएगा, ये निश्चित है। एक महीने ज़्यादा मिलेगा तो और अच्छा है, आपकी तैयारी और बेहतर हो जाएगी। पेपर होना है, यहाँ पर पैसे लिखे हुए हैं कि किसके कितने पैसे लगेंगे वो आपको Computer वाला बता देगा। यहाँ पर पेपर के बारे में दिखा गया है। प्रथम शिफ्ट का जो पेपर है वो सात से आठ, सात से आठ रिपोर्टिंग टाइम है, ये यहाँ लिखा है। नौ से ग्यारह पहला पेपर होगा, मतलब पहली शिफ्ट का पेपर होगा, और दूसरी शिफ्ट मतलब तीन से पाँच होगा। दो घंटे का पेपर है। ये सारी जानकारी है यहाँ पर। ये टोटल आपका चयन का सिस्टम है, ये सब आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। ये पूरी वैकेंसी है, है ना। रेडियो मतलब जो वायरलेस होता है उसके लिए वैकेंसी है कितनी, एक सौ अड़तीस और तीन हज़ार आठ सौ बासठ, लगभग चार हज़ार जो पोस्टें हैं वो आपकी जीडी के, मतलब जीडी में ज़्यादा पोस्टें हैं, 3477 हैं जीडी के लिए, है ना, 3777। अब ये पूरा notification है, अगर आपको बारीकी से देखना है तो यूट्यूब के इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, वहाँ से आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। बेसिकली जानकारी तो Computer वाला आपको पूछेगा ही कि क्या-क्या भरना है। ये आपका वेतनमान है 19,500, लगभग 20,000 से वेतन शुरू होता है और लगातार हर साल इंक्रीमेंट के साथ वेतन बढ़ता जाता है, ठीक है। ये और भी डिटेल है, जो भी पढ़ना चाहें आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको डाउनलोड कर लेंगे। एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर आपकी हाइट मांगी जाती है, इक्यासी से छियासी पाँच सीना फुलाया जाता है पाँच सेंटीमीटर, महिला के लिए एक सौ पचपन, अनुसूचित जनजाति के लिए एक सौ साठ और एक सौ पचपन, ये सब लिखा हुआ है। ये और भी बहुत सारी जानकारी हैं। रेडियो के लिए कुछ डॉक्यूमेंट की ज़रूरत रहेगी, है ना, electronics communication instrument, electrical, electrical engineering, computer science और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये सब उनके लिए है जो रेडियो का फॉर्म डालेंगे। जीडी के लिए सामान्य तौर पर उसी तरीके से परीक्षा होगी जैसे होती आ रही है। दो घंटे का समय रहेगा, ऑनलाइन पेपर होगा, Computer पे होगा, आपको टिक करना है, ठीक है, और कुछ नहीं करना है। मेरा मानना ये है कि आपको इस पर कुछ ध्यान नहीं देना, केवल और केवल आपको अच्छे से फॉर्म भरना है। अच्छे से फॉर्म भरने के बाद आपको केवल और केवल एक चीज़ पर ध्यान देना है, वो है सिलेबस। वो है सिलेबस मतलब सब्जेक्ट, मतलब विषय, टॉपिक की पूछा क्या जाएगा, आपको पढ़ना क्या है, ये, ये है हमारा मेन टारगेट। तो भैया इसी को आपको बहुत अच्छे से समझना है, इसी पे हम पूरी बात करेंगे, क्योंकि फॉर्म वॉर्म तो आपका Computer वाला भर देगा और जो भी जानकारी है वो आदमी आपकी डिपार्टमेंट बता देगा। मेन चीज़ है आपकी कि आपको तैयारी कैसे करनी है और तैयारी में पढ़ना क्या है। तो यहाँ लिखा है लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम। पाठ्यक्रम का मतलब होता है सिलेबस। तो सौ नंबर का पेपर होगा, सौ नंबर का पेपर होगा। अब सौ नंबर में आएगा क्या? सौ नंबर में जो चालीस नंबर का है ये है सामान्य ज्ञान और तार्किक ज्ञान, तीस नंबर का है बौद्धिक क्षमता और मानसिक अभिरुचि, और विज्ञान और सरल अंकगणित ये है तीस नंबर का। अब ये समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है बहुत सारे बच्चों को, इसे मैं आसान भाषा में समझाता हूँ। आसान भाषा में समझने की कोशिश करिएगा। इसमें चालीस नंबर की जो है वो मैथ्स रहती है। क्या रहती है? मैथ्स रहती है, गणित मतलब। चालीस नंबर की गणित पूछता है। अब गणित में क्या पूछता है? तो गणित में वही सब परंपरागत टॉपिक, जैसे सिंप्लीफिकेशन हो गया, सरलीकरण हो गया, है ना। सरलीकरण में वही जोड़ घटाना, गुणा भाग, है ना। इसके बाद आपका प्रतिशत है, यूनिट डिजिट है, यूनिट डिजिट है, करणी है मतलब स्क्वायर रूट है, क्यूब रूट है, किसी भी अंक का वर्ग है, किसी भी संख्या का क्यूब है, रेशियो है, आयु से संबंधित क्वेश्चन है, आयु से संबंधित क्वेश्चन है, एल्जेब्रा है, मेंसुरेशन है, ट्रिग्नोमेट्री है, ज्योमेट्री है। एक बात याद रखना, अब एडवांस मैथ्स के भी क्वेश्चन आएंगे इस बार, ये निश्चित है, क्योंकि कंपटीशन थोड़ा सा बढ़ा है, तो आपको मैथ्स के जितने भी टॉपिक हैं वो सारे पढ़ने हैं। चक्रवृद्धि ब्याज है, साधारण ब्याज है, बस इन्हीं सभी से क्वेश्चन आते हैं। चालीस नंबर का आएगा और इसमें से लगभग बीस से पच्चीस नंबर की रीजनिंग आएगी। बीस से पच्चीस की रीजनिंग, रीजनिंग आप जानते हैं, रीजनिंग में भी बहुत सारे टॉपिक हैं, जैसे पासा हो गया है ना, आपका सिलोलिज्म हो गया, वेन डायग्राम हो गया है ना, और जो और भी हैं अल्फ़ाबेटिकल रीजनिंग होती है ए बी सी डी वाली, वो पूछता है। तो रीजनिंग के बहुत सारे टॉपिक हैं। पैंतीस नंबर की आती है, पैंतीस नंबर का आता है, पैंतीस से चालीस नंबर का आता है, पैंतीस नंबर का आता है साइंस और जीके, जिसमें से बीस नंबर का जीके आता है और आपका पंद्रह नंबर का साइंस आता है। अब एक बात मैं आपको बता दूं कि ये जो नंबरिंग है ये लगभग लगभग एवरेज है, औसतन है। इसमें क्या है कि कभी-कभी बोर्ड थोड़े बहुत नंबर कम ज़्यादा कर सकता है। जैसे पैंतीस नंबर का मैंने बताया स्लॉट, तो ये कभी-कभी छत्तीस अड़तीस भी हो सकता है, चालीस भी हो सकता है, कभी-कभी मैथ्स कम भी हो सकता है, कभी-कभी रीजनिंग कम हो सकता है, मैथ्स ज़्यादा हो जाएगा, किसी पे किसी सेट में साइंस ज़्यादा हो जाएगा, तो थोड़ा बहुत एक दो नंबर का फ्लैक्चुएशन आपको देखने को मिलेगा। तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपको तो बस सिलेबस में जो सब्जेक्ट है उस पर कमांड बनानी है, तभी आपका सिलेक्शन होगा। कमांड का मतलब सब्जेक्ट को आपको अच्छे से तैयार करना है, हर एक टॉपिक के आपके हर क्वेश्चन को आसानी से आपसे बनना चाहिए। गणित आपकी तैयार होना चाहिए, रीजनिंग आपकी तैयार होना चाहिए, और साइंस में बेसिकली Biology ज़्यादा पूछता है, Biology ज़्यादा पूछता है, जीव विज्ञान। लेकिन अब आसार हैं कि थोड़ा बहुत हल्का फुल्का एक दो क्वेश्चन Chemistry Physics से भी डालेगा, जैसा कि जेल प्रहरी के एग्जाम में देखने को मिला। जेल प्रहरी में ऑफिशियली साइंस का सेक्शन होता है, इसलिए शायद उसने साइंस को अच्छे लेवल से पूछा। इसमें साइंस का उतना ज़्यादा लेवल नहीं होता है ना, सामान्य साइंस आती है, Biology को आप तैयार रखें, थोड़ी बहुत Chemistry Physics पढ़ लें, बेसिक बेसिक। ज़्यादा जोर आपको Maths Reasoning पर देना है, क्योंकि Maths Reasoning आपको पूरे नंबर दिला सकता है। फिर आपको एम पी जी के, जो हमारा जीके का सेशन है, जीके का सेक्शन है, उस जीके में आपको एमपी जीके मस्ट है। एमपी जीके आपको पूरा पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है, ब्रीफली पढ़ना है, एडवांस लेवल पर पढ़ना है, क्योंकि एमपी जीके के जो क्वेश्चन हैं वो आपके गलत नहीं होने चाहिए। सारे जिलों का जो अध्ययन है वो आपको अच्छे से करना है, किसी भी क्वेश्चन को आपको नहीं छोड़ना है, सभी जिलों के सभी टॉपिक को आपको कवर करना है। जैसे मध्य प्रदेश का इतिहास हो गया, मध्य प्रदेश का गठन हो गया, मध्य प्रदेश में अंग्रेजों का आगमन हो गया, मध्य प्रदेश के मंदिर, मस्जिद, मकबरे, मेले, है ना, संस्थान, यूनिवर्सिटी, विश्वविद्यालय, झरना, जलप्रपात, नदियों का उद्गम, है ना, उत्पादन, खनिजों का उत्पादन, पदार्थों का उत्पादन, किसी भी चीज़ का निर्माण, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की भूमिका, संगीत समारोह, नृत्य समारोह, है ना, जनजातियाँ, जनजातियों के मेले, त्यौहार, ठीक है। तो सभी प्रकार का जितना भी एमपी जीके है, पर्वत, पठार, मैदान, चोटी, सभी चीज़ों को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है और एमपी जी को कवर करना है। और फिर लास्ट में दो चार पाँच नंबर का, दस नंबर का करंट अफेयर भी आ सकता है, तो करंट अफेयर पर एक हल्की सी नज़र डालते चलें, न्यूज़पेपर को ध्यान से पढ़ते चलें तो आपका करंट अफेयर कवर हो जाएगा। न्यूज़पेपर पढ़ने में अगर दिक्कत है तो एक वार्षिकी आती है, किसी भी किसी भी पब्लिकेशन की वार्षिकी ले आओ। वार्षिकी का मतलब वर्ष भर की समसामयिकी, वर्ष भर का करंट अफेयर, वर्ष भर के करंट अफेयर की कोई पतली सी बुक आएगी, उसको आप पढ़ लें, पूरा करंट अफेयर आपका कवर हो जाएगा। घटना चक्र आती है, है ना, सक्सेस मिरर के नाम से आती है, एक दृष्टि की भी वार्षिकांक, वार्षिकी आती है। तो बहुत सारे पब्लिकेशन मौजूद हैं। मध्य प्रदेश के लिए एक अभी लॉन्च हुई है जिसका नाम है, जिसका नाम है समसामयिकी मध्य प्रदेश निश्चय, निश्चय के नाम से आती है, निश्चय समसामयिकी मध्य प्रदेश मतलब मध्य प्रदेश के करंट अफेयर का निश्चय आता है, है ना। निश्चय के बाद एक, एक और है, एक दो दुकान पे जब आप जाएंगे तो आपको शॉप पर जाके सब कुछ मिल जाएगा। तो एक एमपी का करंट ले आए, एक भारत का जो इंडिया का और वर्ल्ड का उसका करंट अफेयर ले आए, और मेरे ख्याल से एमपी जी की एक बुक किसी को कोई भी परचेस कर लें, उससे आपका एमपी जी के कवर हो जाएगा। ठीक है, तो बस इसी सिलेबस पे आपको ध्यान देना है और आपको तैयारी करनी है। कोशिश करूंगा कि मैं कुछ टॉपिकों को यूट्यूब पर भी कवर कराने की कोशिश करूंगा, है ना। एमपी जी के मैं सोच रहा हूं कि पढ़ाऊं यूट्यूब पे, तो मैं कोशिश करूंगा पूरी, है ना, समय निकाल के। और जो साइंस है वो साइंस जो है पहले बेसिक आती थी Biology. अगर किसी भी व्यक्ति को साइंस का बैच परचेस करना है तो हमारे यूट्यूब पे सारे बैचेस, सारे बैच, सारे साइंस के सब वीडियो पढ़े हुए हैं क्रम से। अभी लॉकडाउन के सेशन में मैंने पूरी साइंस पढ़ाई है और एडवांस लेवल से साइंस पढ़ाई है। आप एक बार साइंस हमारे Youtube Channel पर पढ़ लेंगे, उसके बाद आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी बुक को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। किसी भी बुक को आप पढ़ेंगे संसार की, आपको दो से चार क्वेश्चन कम ही मिलेंगे, ज़्यादा नहीं मिल सकते। एक बार आप एक वीडियो को देख लें, डेमो लेके देखें। कुछ वीडियो हमारे पब्लिक हैं और बाकी सारे वीडियो हमारे प्राइवेट हैं। तो Physics, Chemistry और Biology को मैंने अच्छे लेवल से पढ़ाया है, है ना, बहुत अच्छे से। क्या कि ये है कि आपका कुछ बचेगा नहीं, ये मान के चलो। तो बहुत कम फीस में, बहुत कम फीस में लगभग चार सौ निन्यानवे के आसपास वो पूरा पेड बैच है, है ना। और उसमें आपको पूरी साइंस की वीडियो आपको प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। चाहे तो आप उस साइंस के बैच को परचेस कर सकते हैं, ठीक है। तो उसमें आपके न्यूमेरिकल भी बन जाएंगे, क्योंकि न्यूमेरिकल के लिए क्या है, अगर न्यूमेरिकल आपको पढ़ना है तो न्यूमेरिकल के लिए भी हमारे मैंने Physics इस तरीके से पढ़ाई है क्योंकि आप न्यूमेरिकल भी कर पाएंगे। क्योंकि न्यूमेरिकल करने के लिए आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए। जैसे आपसे पूछ लेगा कि किसी भी बल्ब में अगर 200 वोल्ट की धारा प्रवाहित होती है और उसमें वो बल्ब दो सौ वाट का है तो उसका प्रतिरोध कितना होगा। तो आपको प्रतिरोध पता होना चाहिए कि प्रतिरोध क्या है, फिर उसका फॉर्मूला पता होना चाहिए, है ना। ये बेसिक है। तो वही है बी प्रोपोर्शनल आई, तो V equal to R I, तो R equal to V upon I, है ना। तो वहाँ वैल्यू रखेंगे और आराम से आंसर आ जाएगा, तो कहीं कोई समस्या नहीं है। बस आप एक बार Physics को बेसिक पढ़ें, हमारे यूट्यूब पर सारे वीडियो डले हैं। अगर आप परचेस नहीं कर सकते तो आप कुछ फ्री वाले टॉपिक हैं, लगभग 10 से 20 परसेंट वीडियो, लगभग मैंने 20 से 30 वीडियो फ्री किए हुए हैं सबके लिए, तो वो आप देख सकते हैं। उसमें आपके टॉपिक टॉपिक कवर हो जाएंगे और उसमें न्यूमेरिकल भी कवर हो जाएगा। इसके बाद हम एक सीरीज लेके आएंगे न्यूमेरिकल की, उसमें मैं न्यूमेरिकल आपको कराने की कोशिश करूंगा, ठीक है। क्योंकि जेल पे ही के एग्जाम से ऐसा लगने लगा है कि एडवांस मैथ और एडवांस साइंस मतलब न्यूमेरिकल साइंस, इन दोनों का वेटेज पर कंपटीशन रहेगा। जो इन पर कमांड करेगा और उसका सिलेक्शन निश्चित ही होगा, है ना। तो घबराएं नहीं, बढ़िया शांति के तरीके से शेड्यूल बना लें। हम मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दे दूंगा। और कोई भी स्ट्रेटजी आप चाहते हैं, कुछ भी आपका कन्फ्यूजन है, कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, आपके डाउट को बहुत अच्छे से क्लियर किया जाएगा। मैं आपसे फिर से वही कहूँगा कि ज़्यादा नहीं भागना है, ज़्यादा पुस्तकें जमा नहीं करनी है, बस जो है उसको रिवाइज करो, जितना डाटा है उसको रिवाइज करो, आपका काम हो जाएगा। आर एस अग्रवाल की बुक को पढ़ लो पूरा, लगा लो उसको, परफेक्ट की रीजनिंग लगा लो, लूसेंट पढ़ लो पूरी। लूसेंट पढ़ने के बाद एक current affairs की कोई भी बुक पढ़ लो और एक एमपीजीके की बुक पढ़ लो और एक साइंस की बुक पढ़ लो, इतने में आपका काम हो जाएगा, है ना। कितनी बुक पढ़नी है आपको? पाँच से छः बुक पढ़नी है। पहली बुक आर एस अग्रवाल लगा लो मैथ्स की, एक रीजनिंग की परफेक्ट लगा लो, लूसेंट की है तो वो भी लगा सकते हो, है ना। मैथ्स की अगर आर एस अग्रवाल की जगह कोई और दूसरी है तो वो भी लगा सकते हो। मैथ्स का आर एस अग्रवाल हो गया, रीजनिंग के लिए परफेक्ट हो गया, लूसेंट के लिए सामान्य ज्ञान हो गया, लूसेंट पढ़ लो, है ना। लूसेंट में लगभग आपकी विज्ञान कवर हो जाएगी, है ना, दिक्कत नहीं है। अगर और एडवांस लेवल पर पढ़ना चाहते हैं तो हमारे Youtube Channel पर आप विजिट कर सकते हैं, GS by NARESH SIR के नाम से यूट्यूब है हमारा। साइंस के लिए ये हो गया। एमपीजी के लिए कोई सी भी बुक ले सकते हो, पुणेकर है, है ना, मुकेश माहेश्वरी की है, वर्णवाल की है, बहुत सारी हैं। और पांचवा एक current affairs की बुक, ठीक है। तो इतने में आपका जो जीके है, मैथ्स है, रीजनिंग है, सब कवर हो जाएगा। और ये आपको दिख रहा है सौ नंबर, सौ नंबर का पूरा पेपर आपका कवर हो जाएगा। सभी विषयों के टॉपिक के नाम लिख लें एक पेज में, और जो टॉपिक आप पढ़ लें उस पर टिक लगा दें, जो टॉपिक आपका कवर हो जाए उसको टिक लगा दें, जिसका रिवीजन हो जाए उसको टिक लगा दें। ऐसे करके दो महीने का एक बहुत अच्छा शेड्यूल तैयार करें। और मैं यही कहूँगा कि जितना पढ़ो उससे उसका रिवीजन जरूर करो। रिवीजन करना मस्ट भी इम्पोर्टेंट है, है ना। जो नए स्टूडेंट हैं उनके लिए तो परम आवश्यक है, जो पुराने स्टूडेंट हैं उनका रिवीजन ही चल रहा है, तो रिवीजन बहुत ज़रूरी है।
कोई भी डाउट है, कोई भी और कन्फ्यूजन है तो आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, आपके, आपकी समस्या का समाधान बिल्कुल किया जाएगा। आपका इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।